बारिश घनघोर हो रही थी। रानू चिड़िया अपने बच्चों को लेकर अपने घोंसले में बैठी थी। तभी बच्चों, मैं अभी भोजन लेने जा रही हूँ, तुम लोग ठीक से रहना और अपना ख्याल रखना। रानू घर से बाहर निकलकर कुछ ही दूर चलती है, तभी उसे एक चील आती हुई दिखाई देती है। अरे, यह चील घूम रही है, लगता है ये मेरी तरफ ही आ रही है। रानू चिड़िया एक पेड़ के पीछे छुप जाती है। तब वहां देखती है और भी पंछी उस पेड़ के पीछे छुपे हुए हैं। अरे कालू भाई, आप यहाँ कैसे?
अरे चुप रहो रानू चिड़िया, तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा? जंगल में एक भयानक चील घूम रही है और वह हम सबके बच्चे भी खा रही है।
पर मुझे तो अपने बच्चों के लिए भोजन लेने जाना है।
हाँ हाँ, हम भी वही लेने आए थे, पर चील को देखकर यहाँ छिप गए हैं।
यह अब चील यहाँ नहीं दिख रही है, चलो मैं अपने रास्ते जाती हूँ। और रानू चिड़िया उड़ती हुई जंगल में चली जाती है। तभी एक चील अचानक से उसके सामने आ जाती है। अरे वाह, मेरा शिकार तो मेरे सामने ही है, अब मैं तुम्हें खाकर अपना पेट भरूंगी। हाँ हाँ, आप मुझे जरूर खाइए, पर वहाँ घोंसले में मेरे बच्चे भूखे हैं और मुझे उन्हें भोजन खिलाने जाना है। कोई बात नहीं, तुम मुझसे वादा करके जा रही हो, तुम जल्दी ही लौट आना। अब रानू चिड़िया जल्दी जल्दी उड़कर अपने बच्चों के पास पहुंचने वाली थी, तभी अचानक से एक चील उसके सामने फिर से आ जाती है।
अरे वाह वाह चिड़िया, कहाँ उड़ी जा रही है? अब तू मेरा शिकार बनेगी।
अरे चील महाराज, आपने तो बहुत देर ही कर दी, क्योंकि मुझे अभी अभी एक चील ने पहले से बुक कर दिया है।
क्या बुक कर दिया है? पर इस जंगल की महाराज तो मैं हूँ और तुम्हें पहले से ही किस चील ने बुक कर दिया है?
महाराज, अगर मैं उस चील के पास नहीं गई तो वह मेरे बच्चों को खा जाएगी। उस चील के पास जाओ और पहले दो दो हाथ कर लो, और जो जीतेगा मैं उसी का शिकार बनूंगी। इधर रानू चिड़िया के घोंसले में पानी भरने लगा था, तभी उसके बच्चे परेशान थे, अभी तक नहीं आई हैं, हमें यहाँ से चलना चाहिए। और बच्चे वहाँ पर कबूतरी के पास पहुंच जाते हैं। इधर रानू चिड़िया जब अपने घोंसले में आती है तो पानी को भरा देखकर घबरा जाती है और कहती है, अरे मेरे बच्चे कहाँ गए? अब कबूतरी आती है और कहती है, रानू तुम परेशान क्यों हो? बहन, मेरे बच्चे कहीं खो गए हैं, मैं अपने बच्चों के लिए भोजन लेने गई थी, तुम चिंता मत करो, वह मेरे घर पर है। और राजा चील दूसरी चील के पास जाती है
ए चील, भाग यहाँ से, इस जंगल पर मेरा राज है, यहाँ के सारे पक्षी मेरे शिकार बनेंगे।
नहीं, मेरे बनेंगे। इस तरह उन दोनों में लड़ाई होने लगती है। इधर रानू चिड़िया उस कबूतरी को अपनी सारी बातें बताती है। अरे रानू चिड़िया, तुम्हें उसके पास नहीं जाना चाहिए। लेकिन मैं उसके पास नहीं जाऊंगी तो मुझे ढूंढते ढूंढते वह इस जंगल में आ जाएगी और हम सबके बच्चे भी खा जाएगी, मुझे जाना होगा। अब रानू चिड़िया वापस उस चील के पास जाकर देखती है तो देखती है दोनों चील ही मरी पड़ी हुई हैं। अब इस तरह रानू चिड़िया अपनी अकल और सूझबूझ से अपने आप को बचा लेती है और फिर खुशी खुशी अपने बच्चों के पास चली जाती है। रानू चिड़िया जंगल में भोजन की तलाश में निकली थी। मैं तो अपने घर का रास्ता ही भूल गई, अब मैं घर वापस कैसे जाऊं? बेचारी रानू चिड़िया एक पेड़ पर बैठ जाती है। वहां पर एक आकाश नाम का चिड़ा आता है।
अरे आप कौन हो और यहाँ की जंगल की नहीं लगती हैं?
मैं दूसरे जंगल की हूँ, मैं भोजन की तलाश में आई थी और अपने घर का रास्ता भटक गई हूँ।
मैं इस जंगल में अभी नया नया हूँ, मैं इस जंगल का रास्ता नहीं जानता हूँ।
पर मैं अंडे देने वाली हूँ और कभी भी अंडे दे सकती हूँ, कृपया आप मेरी मदद कीजिए। तभी आकाश चिड़ा रानू चिड़िया के लिए एक घोंसला तैयार कर देता है। सुबह होने पर अगले ही दिन रानू चिड़िया दो अंडे देती है। वह अपने अंडे को देखकर बहुत खुश होती है। अरे वाह, मेरे अंडे तो बहुत ही स्वस्थ दिख रहे हैं। तभी वहां पर आकाश चिड़ा भी आ जाता है।
अरे वाह, तुमने तो कितने प्यारे अंडे दिए हैं।
तब रानू चिड़िया आकाश चिड़ा से कहती है, क्या आप कुछ देर के लिए मेरे अंडों का ध्यान रख सकती हैं? मुझे जंगल में भोजन लेने जाना है।
हाँ हाँ, क्यों नहीं, मैं तुम्हारे बच्चों के पास ही हूँ, तुम आराम से अपने लिए भोजन लेके आओ।
अब रानू चिड़िया जंगल में भोजन लेने चली जाती है। कुछ दूर जाने पर उसे एक पेड़ में सेब लगा दिखाई देता है। कोई है? मैं बहुत भूखी हूँ, मुझे खाने के लिए कुछ दे दो। तभी रानू चिड़िया उनके पास आती है, लो सेब और अपनी भूख शांत कर लो। अरे बड़ी मुश्किलों से तो मुझे एक सेब मिला था, अब मैं क्या खाऊंगी। तभी रानू चिड़िया को अपने बच्चों की आवाज सुनाई दे जाती है और वह भागकर घोंसले में जाती है तो देखती है अंडों में से दो प्यारे प्यारे बच्चे बाहर आ गए हैं। शाम होने पर जोरदार बारिशें शुरू हो जाती हैं और वह अपने पंखों के सहारा देती है और अपने बच्चों को छिपा लेती है। रानू चिड़िया का घोंसला पानी से भरने की वजह से नीचे गिर जाता है और उसमें से एक बच्चा मर जाता है। अरे मेरा बच्चा मर गया। <laughs> तभी वह अपने दूसरे बच्चे को लेकर आकाश चिड़ा के पास जाती है। भैया भैया दरवाजा खोलो, मेरा घोंसला टूट गया है। अंदर से आवाज आती है, नहीं हम तुम्हें अंदर नहीं आने देते। बेचारी रानू चिड़िया बारिश में ही इधर उधर भटकती रहती है। तब वही बूढ़ी कबूतरी उसे दिख जाती है।
अब बूढ़ी कबूतरी कहती है, अरे तुम तो वही हो जिसने मुझे भोजन खिलाया था। बूढ़ी कबूतरी रानू चिड़िया और उसके बच्चे को अपने घर पर ले जाती है। अब रानू चिड़िया उस कबूतरी के साथ अपने बच्चे को लेकर खुशी खुशी अब उसके घर में रहने लगती है। एक जंगल में रानू चिड़िया अपनी बहन टूनी चिड़िया के साथ रहा करती थी। टूनी चिड़िया उससे सारा घर का काम करवाती और उसका खाना अकेले ही खा जाती थी। दीदी, आपने फिर से मेरा खाना खा लिया, अब मैं क्या खाऊंगी, मुझे भी भूख लग रही है। अरे चुप कर, तू बहुत मुंह चलाने लगी है, तो जंगल जाकर और खाना लेके आ सकती है, जा यहाँ से। बेचारी रानू चिड़िया दुखी होकर रोने लगती है। अब टूनी चिड़िया जंगल में जाकर एक पेड़ के पास उसे काटने लगती है। अब जैसे ही टूनी चिड़िया उस पेड़ को काटती है, उस पेड़ में से आवाज आती है,
मुझे मत काटो, मुझे मत काटो,
वह पेड़ को फिर से काटने लगती है। तभी पेड़ में से फिर से आवाज आती है,
मुझे मत काटो, मैं तुम्हें अपने पेड़ में से सेब दे सकता हूँ। वह एक जादुई सेब होगा और तुम उससे जो मांगोगी वह मिल सकता है।
पर मुझे एक सेब नहीं चाहिए, मुझे तो ढेर सारे सेब चाहिए।
नहीं, मैं तुम्हें बस एक सेब दूंगा, वही तुम्हारे लिए काफी है।
हाँ, मैं तुम्हारी बातों में नहीं आऊंगी, मैं तो तुम्हारी लकड़ियां काट के उन्हें बाजार में बेचूंगी। बोल के वह बराबर लकड़ियां काटे जा रही थी। तब पेड़ को गुस्सा आता है और पेड़ कहता है,
लगता है तुम एक बहुत लालची चिड़िया हो, रुको मैं तुम्हें अभी बताता हूँ।
तब वह जल्दी जल्दी से कुल्हाड़ी चलाने लगती है। तब पेड़ को बहुत गुस्सा आता है। तभी वह जादुई सेब का पेड़ आग उगलने लगता है और उस आग में टूनी जलने लगती है। बचाओ, मुझे कोई बचाओ, मुझ पर रहम करो, मैं तुम्हें नहीं काटूंगी।
अब तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता, तुमने अपने लालच में आकर ही अपनी जान गंवाई है, अब तुम जिंदा नहीं रह सकती।
और टूनी चिड़िया जल के वहां पर भस्म हो जाती है। ऐसे उस लालची चिड़िया को अपने किए की सजा मिल जाती है। रानू चिड़िया की मां के मरने के बाद वह अपने पिता आकाश चिड़ा के साथ बिल्कुल अकेली रह गई थी।
अब मैं अकेला अपनी बेटी का ध्यान कैसे रखूं? रानू, मैं जंगल में भोजन लेने जा रहा हूँ, तुम घर पर आराम से रहना।
तभी आकाश चिड़ा जंगल में चला जाता है।
अब जंगल में वह भोजन ढूंढ रहा था, तभी उसकी मुलाकात टूनी चिड़िया से होती है। टूनी चिड़िया और आकाश चिड़ा में ढेर सारी बातें होने लगती हैं। अब वह टूनी से शादी कर कर अपने घर पर ले आता है।
तुम्हें पता है ना, मैंने तुमसे शादी केवल अपनी बेटी के लिए ही की है।
अब टूनी आकाश चिड़ा के सामने रानू चिड़िया से बहुत ही प्यार करती, लेकिन जैसे ही आकाश चिड़ा बाहर जाता तो वह रानू से कहती, अब क्या खड़ी खड़ी मेरा मुंह देख रही है, जा सारे घर का काम कर, और अब तू भी बड़ी हो गई है और जंगल से भोजन लाना सीख। पर मेरे पापा और माँ ने तो मुझे आज तक कोई काम नहीं सिखाया है, जा जंगल जा और भोजन का इंतजाम कर। बेचारी रानू चिड़िया एक कोने में पड़ी हुई बैठी रहती थी। तभी जैसे ही आकाश चिड़ा आता, मेरी प्यारी बेटी।
अरे तुम दोनों माँ बेटी में तो बड़ा प्यार है, तुम क्या बातें कर रही हो?
पर आकाश चिड़ा बहुत ही खुश था। अब रानू चिड़िया पर दिन ब दिन अत्याचार होने लगा और उसकी सौतेली माँ उसको बहुत ही परेशान करती थी। अब एक दिन टूनी चिड़िया की तबीयत बहुत खराब हो जाती है।
देखो ना बैद जी, मेरी पत्नी को क्या हुआ?
है
अरे तुम्हारी पत्नी को तो बहुत भयानक रोग लगा है और यह रोग कभी ठीक भी नहीं हो सकती। पर हाँ, अगर तुम्हारी पत्नी की कोई दिन रात सेवा करे तो यह रोग खत्म हो सकता है।
ये मैं करूंगी ना अपनी माँ की सेवा, मेरी माँ कितनी प्यारी है। अब रानू चिड़िया टूनी चिड़िया की रात दिन सेवा करती और उसका बहुत ख्याल रखती। यह देखकर रानू चिड़िया के मन में बहुत पछतावा होता है और वह अपनी बेटी से कहती है, बेटी मुझे माफ कर दे, मैंने तुझ पर बहुत अत्याचार किया है। तुम बहुत अच्छी चिड़िया थी और तुम्हारी माँ भी बहुत अच्छी रही होगी। हाँ हाँ माँ, हम मेरी माँ ने सिखाया था कि कोई तुमसे कितना भी बुरा व्यवहार करे पर हमें अपनी आदत नहीं बदलनी चाहिए। तभी वहां पर आकाश चिड़ा आ जाता है और उनकी यह सारी बातें भी सुन लेता है।
थी, तुम तो मर जाओ तो ही अच्छा है। चलो बेटी, इसको मरने दो और यहाँ से चलो।
नहीं पापा, मेरी माँ बहुत अच्छी है, मैं एक माँ को तो खो ही चुकी हूँ, अब मैं दूसरी माँ को नहीं खोना चाहती। सुनकर आकाश चिड़ा अपनी बेटी को गले से लगा लेता है। रानू चिड़िया की सेवा से अब टूनी चिड़िया भी बिल्कुल ठीक हो जाती है। तब टूनी चिड़िया अपनी बेटी रानू को बहुत प्यार करने लगती है।